Hello guys, welcome back to my YouTube channel on Singh automobiles. तो गाइस हम आज बात करने वाले हैं Synchronised Braking System के बारे में। Synchronised Braking System होता क्या है और टीवीएस अपनी bikes में इसे क्यों दे रही है? क्या SBT सिस्टम इतना एफिशिएंट है कि आपकी bikes को वो रोक सके जल्दी से जल्दी? तो गाइस जो S B T, C B S और ए एन टी है, इनमें क्या फ़र्क है, आज इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे। तो गाइस बने रहिए इस वीडियो के अंदर। आज हमको बताएंगे कि SBT होता क्या है और बेसिकली ये काम किस तरह करता है। जो टीवीएस अपनी मोटरसाइकिल्स में ये अब प्रोवाइड करने लगी है, क्या बेसिक रीज़न रहता है इसके पीछे कि टीवीएस अपनी bikes के अंदर इसे प्रोवाइड कर रही है। जो वन ट्वेंटी फाइव से नीचे वाली bikes हैं उनके अंदर आपको SBT मिलेगा। तो चलिए गाइस जानते हैं अब हम SBT होता क्या है। तो basically S B T C B S की तरह ही काम करता है। CBS को नाम चेंज करते और SBT बना दिया गया है। वैसे SBT का बेसिकली काम ये होता है कि इसमें टू वायर्स होती हैं। जो दो वायर्स हैं वो एक बॉक्स के थ्रू कनेक्टेड होती हैं। जब आप ब्रेक दबाते हैं, मतलब रियर ब्रेक दबाते हैं, तो सेवेंटी फाइव परसेंट ब्रेक आपके पिछले ये पे अप्लाई होती है और पच्चीस परसेंट फ्रंट व्हील पे अप्लाई होती है, ताकि जो मोशन है उसका वो कंट्रोल किया जा सके। क्योंकि जो मोशन है उसको कंट्रोल करना काफ़ी ज़रूरी है। अगर आप ज़्यादा तेज़ bikes के अंदर एक ही ब्रेक मारेंगे तो होता क्या है, वो व्हील लॉक हो जाता है। तो व्हील जब लॉक हो जाएगा तो वो स्किड करने लगेगा, मतलब कि आपके व्हील को वो लॉक नहीं होने देता, क्योंकि आपका जो फ्रंट व्हील का मोशन है उसको भी हमने काफ़ी हद तक कंट्रोल किया। और जो मोशन है उसको कंट्रोल करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप मोशन को कंट्रोल नहीं करते किसी भी ब्रेकिंग सिस्टम के अंदर तो आपका एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। जितनी भी टीवीएस की वन ट्वेंटी फाइव से नीचे वाली bikes हैं उनके अंदर आपको SBT मिलेगा, और जितनी भी वन ट्वेंटी फाइव सी सी से ऊपर वाली bikes हैं टीवीएस की, उनके अंदर आपको एबीएस मिलेगा। तो चलिए गाइस अब हम जानते हैं कि CBS काम किस तरह करता है और SBT भी उसी तरह काम करेगा जिस तरह CBS काम करता है। तो जब आप रियर व्हील की ब्रेक को अप्लाई करते हैं इन मोशन में, तो जब भी आप अप्लाई करेंगे तो ये जो फ्रंट व्हील की केबल होती है ये वाली, ये रियर व्हील की केबल के साथ कनेक्ट होती है। जब भी आप ब्रेक को अप्लाई करेंगे तो ये वाली केम को पीछे लेके आती है ये केबल, और इसमें जो यहाँ पे केम लगी होती है तो ये ब्रेक अप्लाई होती है उसकी वजह से। तो आपका जो रियर व्हील का मोशन है और फ्रंट व्हील का मोशन है दोनों एक ही टाइम पे आ, मतलब कि उसे रोका जाता है, जिस वजह से आपका मोशन को कंट्रोल किया जाता है और आपके एक्सीडेंट होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। जब आप यहीं पे आप फ्रंट व्हील की ब्रेक को अप्लाई करते हैं तो इन केस आपका रियर व्हील का ब्रेक अप्लाई नहीं होता, क्योंकि ये सिर्फ फ्रंट व्हील की ब्रेक को अप्लाई करता है, रियर व्हील की ब्रेक को अप्लाई नहीं करता यहाँ पे ये।
गाइज़ कैसी लगी ये वीडियो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। और प्लीज़ लाइक कर देना इस वीडियो को, सब्सक्राइब कर लेना इस चैनल को। हम ऐसी ऑटोमोबाइल से रिलेटेड वीडियोस लाते रहते हैं अपने इस चैनल पे। तो thank you for watching guys.